क्या होगा अगर आपका सिक्स्थ लॉर्ड आपके 10th house में स्थित है? सिक्स्थ लॉर्ड का 10th house में स्थित होना ये व्यक्ति को काफ़ी ज़्यादा काम की तरफ या जॉब की तरफ रुझान को दिखाता है। ऐसे जातक अपने ऑफिस को ज़्यादा समय देते हैं, अपने घरेलू मामलों में उतना समय कभी-कभी ये लोग नहीं देते हैं। अब देखा जाए तो ये कंडीशन में आपका जो काम है या आपका जो करियर है वो ऐसे किसी काम से संबंधित हो सकता है जहां पर आप बहुत ही सेम रूटीन फॉलो कर रहे हैं डेली डेली, और आपका काम भी वैसे ही बिल्कुल सेम सेम सा काम है। ऐसी कंडीशन में आप अपने काम को बहुत अच्छे से मैनेज कर सकते हैं, डेली अपने काम को बहुत अच्छे से संभाल सकते हैं। ये कंडीशन में बहुत हद तक ये पॉसिबल है कि आप बिजनेस करने में उतना ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं लेंगे, लेकिन आप डेली का अपना ऑफिस जाना और अपना जॉब करना ज़्यादा प्रेफर करेंगे। ये सिक्स्थ लॉर्ड का 10th house में स्थित होना हालांकि आपके जॉब में, करियर में थोड़ा ऑब्स्टेकल्स को दिखाता है शुरुआती जीवन में, लेकिन बाद में 30 या 35 के बाद के समय आप उत्तरोत्तर आप प्रोग्रेस करते जाते हैं, लगातार आपका जीवन उच्च होता जाता है और आपका जो जॉब है या आपका जो भी काम है उसमें आपको प्रमोशन मिलता जाता है। ये छठे घर के स्वामी का 10th house में स्थित होना शुरुआत में जीवन में काफ़ी ज़्यादा कंपटीशन को दिखाता है, काफ़ी भागदौड़ को दिखाता है और एक ऐसा जातक जिसने काफ़ी हार्डवर्क किया हो, जिसने काफ़ी कुछ देखा हो, जिसको रियल लाइफ का काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस हो, वो जातक अब बाद में जाके उतना ज़्यादा सक्सेसफुल बन जाता है कभी-कभी। तो छठे घर के स्वामी का 10th house में जाने से ये तो निश्चित है कि आप एक जॉब करना ज़्यादा प्रेफर करेंगे एक बिजनेस करने की तुलना में। अब वो प्लेनेट कौन सा है, छठे घर का स्वामी कौन सा ग्रह है, उसके ऊपर बहुत कुछ डिपेंड करेगा कि वो किस प्रकार का ग्रह है। वो अगर ड्यूअल साइन वाला ग्रह है जैसे कि Jupiter है या फिर मरकरी है, तो जातक कभी-कभी एक से ज़्यादा जॉब भी एक साथ करता है, या तो वो पार्ट टाइम वर्क करेगा या फिर वो दो जॉब एक साथ करेगा, चाहे वो किसी भी प्रकार से करे। इस प्रकार के जातक ज़्यादातर कैरियर में अच्छे सफल होते हुए देखे जाते हैं। अब आपका जो 10th Lord है, 10th Lord को आपको ज़रूर चेक करना चाहिए ऐसी कंडीशन में। अगर आपका 10th Lord भी बहुत मजबूत स्थिति में हुआ और आपका जो सिक्स्थ लॉर्ड है वो काफ़ी अच्छी स्थिति में हो जाता है 10th house में बैठने के बाद, उसकी स्थिति काफ़ी अच्छी हो जाती है, तो बहुत हद तक ये पॉसिबल है कि करियर में बहुत अच्छे से आप सेटल हो जाएंगे। सिक्स्थ लॉर्ड का 10th house में जाने से कहीं ना कहीं आपके जो नेम फेम है, आपकी जो रेपुटेशन है वो वो भी बनती है और कहीं ना कहीं आप ज़्यादातर समय अपने काम के बारे में, अपने जॉब के बारे में सोचते हैं। अब ये जो प्लेसमेंट है वो उतना इजी नहीं है जितना ये दिखता है, हालांकि ये लोग काफ़ी अच्छे पद पे हो सकते हैं फिर भी।
तो ऐसे लोग काफ़ी हार्ड वर्कर होंगे अपने काम को लेके और काफ़ी ईमानदार भी होंगे। अब वो प्लेनेट आपका जो सिक्स लॉर्ड जो 10th house में गया है वो आपके फोर्थ हाउस को देखेगा। फोर्थ हाउस को देखने की वजह से कुछ हद तक उसका जो प्रभाव है वो आपके फोर्थ हाउस पर भी पड़ेगा, लेकिन उसका सबसे ज़्यादा प्रभाव आपके 10th house पर ही पड़ेगा। अब अगर टेंथ लॉर्ड आपका अच्छी स्थिति में नहीं है और जो आपका सिक्स लॉर्ड आपके 10th house में गया है, वो हो सकता है कि वहाँ पर नीच का हो जाए, वो हो सकता है कि वहाँ पर अच्छी स्थिति में ना हो, शत्रु राशि में चला जाए और आपका टेंथ लॉर्ड भी अच्छी स्थिति में नहीं है, तो ऐसे में कभी-कभी कैरियर नहीं बन पाता जातक का, या करियर में काफ़ी सारी अड़चने शुरुआत में आती हैं। अब सिक्स लॉर्ड का 10th house में बैठने से जातक अपने काम की चिंता बहुत ज़्यादा करता है, वो अपने काम को ज़्यादा से ज़्यादा समय देना चाहता है और वो अपने डोमेस्टिक लाइफ को उतना कभी-कभी इम्पोर्टेंस नहीं देता। आपने बहुत सारे ऐसे जातक भी देखे होंगे जो अपने ऑफिस के माहौल से, ऑफिस के वातावरण से बहुत ज़्यादा खुश रहते हैं, वो घर पर उतने कभी-कभी खुश नहीं देखे जाते। तो ये भी ऐसी ही कंडीशन है जहाँ पर जातक अपने काम को करके बहुत खुश होगा, वो काफ़ी ज़्यादा से ज़्यादा समय अपने ऑफिस को, अपने काम को देना चाहेगा। तो ये जातक ज़्यादातर कैरियर में सफल होंगे। अगर ऐसी प्लेसमेंट किसी के भी चार्ट में बन रही तो बहुत हद तक ये पॉसिबल है कि वो अपने करियर को लेकर काफ़ी ज़्यादा सफल होगा, भले ही वो डोमेस्टिक लेवल पर उतना ज़्यादा वो सक्सेसफुल है लाइफ में, या उसको डोमेस्टिक लाइफ का सुख उतना अच्छा मिल पा रहा है या नहीं मिल पा रहा, ये उसके लिए ज़्यादा मैटर नहीं करता, बट उसके लिए उसका करियर, उसका जॉब बहुत ही ज़्यादा मैटर करता है। इसके साथ ही देखिए आपके जो ऑब्स्टेकल्स हैं, आपके जो शत्रु हैं, उनका जुड़ाव भी आपके काम से, आपके करियर से हमेशा जुड़ा हुआ रहेगा। तो अब आपके करियर में काफ़ी सारे उतार चढ़ाव भी आएंगे, काफ़ी सारे आपके कुछ ऐसे रुकावटें आपको ज़रूर देखने को मिलेंगी जहां पर कोई भी काम आपका इजीली तो नहीं हो पाएगा, लेकिन इसमें अगर आप जितना ज़्यादा एफर्ट डालेंगे उतना ही आपके लिए ये प्लेसमेंट अच्छे रिजल्ट लेकर आएगी।